और Swine Flu को लेकर जो जिस खतरे की बात ऑन हम लगातार कर रहे हैं उसके अब दो हिस्से हो गए। एक जो Swine Flu से खतरा है और उसको लेकर जो गलत बयानबाजी हो रही है उससे जो भ्रम फैलेगा उसको लेकर खतरा बढ़ गया।
बिल्कुल, क्योंकि मीडिया कोशिश कर रही है लोगों में जागरूकता पैदा करने के लिए कि आप बचिए इससे, हाथ धोइए, मास्क पहनिए, डॉक्टर के पास जाइए, टेस्ट करवाइए।
जागरूकता फैलाए,
हर रोज हम लगे हुए हैं और जो नेता हैं उनको इतना भी टाइम नहीं मिला है कि वो देख ले कि Swine Flu क्या है।
सही बात।
पहले हम आपको दिखाते हैं Mamata Banerjee ने कलकत्ता में क्या कहा, कोलकाता में क्या कहा। खैर कोलकाता में अभी तक उतना Swine Flu का केस शायद आया नहीं है, लेकिन कुछ तो उनको पता होना चाहिए था। सुन लीजिए एक बार।
Swine Flu আমরা সব অ্যাকশন নিচ্ছি। Swine Flu আমরা আমাদের
Swine Flu के इलाज के लिए हम पूरी तैयारी कर रहे हैं। हमने इसके लिए अलग से वार्ड बनाए हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं। ये ज़्यादातर मच्छर के काटने और कई दूसरी वजहों से होता है। इलाज करना मेरे बस की बात नहीं है, लेकिन इसका इलाज अच्छे से हो, इसका इंतजाम करना मेरा कर्तव्य है।
সম্ভব, এটা আমাদের
Mamata Banerjee कह रही हैं कि इलाज करना उनके बस में नहीं है, लेकिन कम से कम सही जानकारी देना तो उनके बस में है।
जैसे हम बोल, हाँ बिल्कुल, जैसे एक ट्विटर पे आया है, हम कर रहे हैं हैशटैग नेता बेखबर। किसी ने बोला कि मैडम आप जरा विकिपीडिया टाइप में टाइप करके <laughs> Swine Flu देख लीजिए, फिर आपको पता चल जाएगा।
सही बात है।
इतना, और 712 लोग कल तक मर चुके हैं।
1000 से ज्यादा लोग, 11,000 से ज्यादा लोग जो हैं वो बीमार हैं। और उसमें एक बड़ी बात यह भी है ऑन इनकी, सिर्फ Mamata Banerjee नहीं है। अगली बात जो हम दर्शकों को बताएंगे, मुंबई की मेयर हैं वो इससे भी एक कदम आगे चली गई हैं। वो ये कह रही हैं,
और जबकि मुंबई में मौतें हुई हैं, बहुत सारा प्रॉब्लम है दिन के बाद दिन। हमारे मुंबई के जो रेजिडेंट एडिटर है अभिषेक शर्मा हमारे साथ जुड़ रहे हैं, वो जुड़ेंगे थोड़ी देर में। वो कह रहे हैं कि मुंबई में टीबी का प्रॉब्लम है, लंग्स का प्रॉब्लम है, और मेयर को ये पता नहीं है। आपकी स्क्रीन पर है, जरा पढ़ के बता दीजिए आप वो कहा क्या है।
वो ये कह रही हैं, जो मेयर हैं मुंबई की, वो ये कह रही हैं कि ये एक हृदय रोग है, यानी हार्ट डिजीज है, और Swine Flu के रोकथाम के लिए गार्डन पार्क विकसित किए जाएंगे। और Swine Flu एक हृदय रोग है जैसा मैं बता रहा था, और बीमारी की रोकथाम के लिए पेड़ भी लगाए जाएंगे। पेड़ लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन किस चीज के लिए लगना चाहिए ये जानकारी होनी चाहिए।
मतलब वो कंफ्यूज हो गए, उनको शायद इतना पता है कि लंग डिजीज जिनको है उनको प्रॉब्लम है, और मुंबई में लंग डिजीज बहुत लोगों को है, तो वो बोल रहे अच्छी बात है पेड़ लगाएंगे, लेकिन हृदय रोग है ये तो कुछ और बोल गई है। अभिषेक फोन लाइन पर है। अभिषेक, इस पे कुछ बातें चल रही है मुंबई में?
कल जब ये खबर आई थी देर शाम को तो पहले तो मुझे भरोसा नहीं हुआ ऑन इन। फिर मैंने सोचा कि हम सब जितनी भी मेहनत कर रहे हैं कि मुंबई की मेयर की को कम से कम एक बार सारे लोग मिलकर टेलीविजन सेट्स की <laughs> एक गिफ्ट कर दें ताकि उनको ये पता हो जाए कि ये डिजीज होती क्या है। क्योंकि ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ राष्ट्रीय चैनल दिखा रहे हैं, मुंबई के हर अखबार में, अगर वो मराठी अखबार पढ़ती हैं तो उस अखबार में भी, हर अखबार में Swine Flu की वजह क्या है और क्यों हो रहा है, ये तमाम चीजें छपी हुई हैं।
ये जो मेयर साहिबा हैं, ये दरअसल शिव जयंती, कल शिव जयंती थी जिसकी वजह से पूरे मुंबई में छुट्टी थी और काफी बड़े पैमाने पर मनाया जाता है। तो शिव जयंती का एक फंक्शन था दादर में, वहां पर ये आई थी। और आप ये देखिए कि जब एक प्रोटोकॉल मैं आपको बता देता हूँ ऑन इन कि जब मेयर आती हैं तो इलाके का वार्ड ऑफिसर या जो तमाम अधिकारी होते हैं वो तमाम लोग मेयर को मिलते भी हैं और उनको बताते भी हैं कि इस समय क्या चल रहा है। मेयर के दफ्तर से और बीएमसी के दफ्तर से रोज आंकड़े भी आते हैं हमारे पास कि आज Swine Flu में क्या अपडेट है, कितने लोग और भर्ती हुए हैं और क्या कदम उठाए गए हैं। और ये बाकायदा मेयर की जो ऑफिशियल हैं उनके पास से आते हैं। तो जब ये सब कुछ वो स्टेज पर कह रही थी कि हृदय रोग है और वो इसके लिए ये तमाम चीजें कर रही हैं, किसी भी अधिकारी ने जरूरत भी नहीं समझी कि वो अपनी मेयर साहिबा को ये बताएं, बाद में बताएं या पहले बताएं कि ये दरअसल हृदय रोग जैसी कोई स्थिति नहीं होती है, बल्कि एक वायरस वाला मामला है और ये फैलता है और इसको लेकर इतना ज्यादा हड़कंप नहीं मचाना चाहिए।
अभिषेक, चूंकि आप ये कह रहे हैं कि ये कल एक कार्यक्रम था जहां पर मेयर ने ये कहा था, उसके बाद से उनका कोई रिएक्शन आया है क्या? क्या उनको इस बात का इल्म भी है कि वो क्या कह गई हैं, वो गलत हैं, या अब भी उन तक जानकारी पहुंची है या नहीं पहुंची है?
देखिए, उनको बखूबी पूरी जानकारी है कि वो क्या कह गई हैं और इसी वजह से वो किसी फोन कॉल और SMS का जवाब नहीं दे रही हैं। और ये पहली बार नहीं है, ये जो मेयर है वो दरअसल इसी तरीके के बयानों के लिए जानी जाती है और कई बार मीडिया के बहुत सारे लोग इनके बयानों को इसलिए नजरअंदाज भी कर देते हैं क्योंकि इनको बहुत ज्यादा प्रमुखता देने का मतलब बहुत कुछ और हो जाएगा। तो इनको बहुत सारे इस किस्म के बयान देने की आदत है, इस वजह से कई बार इनके बयान नजरअंदाज भी किए जाते हैं।
चलिए अभिषेक, शुक्रिया आप जुड़े। नेता बेखबर, इस पर आप ट्वीट करते रहिए, हैशटैग नेता बेखबर। लोग मर रहे हैं और आप देखिए पूरे देश में कहर फैला हुआ है, 712 लोग कम नहीं होते।
और मुझे लगता है मेयर साहिबा को भले ये ना पता हो कि Swine Flu कैसे फैलता है, लेकिन अब उनको ये पता चल गया होगा कि एक गलत बयानी जो है वो सोशल मीडिया पर कैसे फैल जाती है और कैसे लोगों को पता चल जाता है कि आप मेयर हैं, आप इतने गंभीर पद पर हैं और आप इस तरीके की बयानबाजी कर रहे हैं। आप भी हमें अपनी राय भेज सकते हैं नेता बेखबर, हैशटैग नेता बेखबर पर, कि आप ऐसे नेताओं को सुनते हैं, ऐसे बयानों को सुनते हैं तो आपके जहन में क्या आता है।